क्यों बेटी, रजवा तुम्हारा काम सीख गई, बुढ़िया है तो सयानी। हमने देखा कि मालवी ने सारी की सारी छत फावड़े से खोद डाली। सब लोग तुम्हारा आदर नहीं करते थे, तब तुम्हें शिकायत थी। दादाजी किस प्रकार अपने परिवार को इकट्ठा फिर से कर देते हैं, इसी पर निर्धारित ये कहानी है। प्रणाम, मैं रिहाना यस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, पिछली कक्षा में हमने जो आपके लिए साहित्य गौरव इसके जो एकांकी है SOOKHI DAALI, पिछली कक्षा में मैंने इस एकांकी के बारे में आपको बताया था। पाठ आपका यहाँ तक हुआ था, जबकि बेला क्या है उस घर में यानी दादाजी के संयुक्त परिवार में रहना नहीं चाहती। दादाजी किसी को भी अपने घर से, संयुक्त परिवार से, परिवार के सदस्यों को क्या है अलग रहने के लिए सहमत नहीं होते। वो अपने परिवार को एक बरगद का पेड़ समझते हैं और उसके फूल पत्ते डाली से ही क्या है पूरा पेड़ क्या है होता है। तो इसी प्रकार उनका संयुक्त परिवार एक बरगद के पेड़ की तरह है, कोई भी डाली उससे अलग नहीं हो सकती। इस तरह से उनकी मान्यता थी। दादाजी परिवार के समस्त सदस्यों को इकट्ठा करते हैं और उनसे बताते हैं कि समस्त परिवार में जो बेला एक सुशिक्षित और एक अमीर परिवार की जो लड़की हमारे घर में आई है, ये क्या है, भगवान की कृपा है। वो क्या है आयु में यानी उम्र में कम है, उसकी उम्र कम है, लेकिन बुद्धि से वो बड़ी है। तो उसकी हर एक बात में सलाह लो और हो सके तो उसे पढ़ने का बहुत ज़्यादा ही समय दो और उसका हिस्से का काम भी हो सके तो आप मिलकर कर लो। इस तरह से परिवार के सदस्य को समझाते हैं। सारे सदस्य परिवार के दादाजी को बहुत ज़्यादा ही आदर दिया करते थे, इसीलिए सब लोग उनकी मान लेते हैं। इंदु और मंझली बहू से भी क्या है बात करते हैं कि जब तक कि परिवार के सदस्य को आप ठीक से समझ नहीं पाते, उनके साथ हंसी मजाक ठीक नहीं है। बार बार हंसना मंझली बहू का ठीक नहीं है। और इंदु को भी कहते हैं कि तुम्हारी भाभी पढ़ी लिखी है, उनसे कुछ सीखो।
उनसे झगड़ा मत करो, ज्ञान को अर्जन करो। इस तरह से दादाजी इंदु से भी कहते हैं और इंदु को भाभी का ख्याल रखने के लिए भी कहते हैं। फिर दादाजी बच्चों को कहानी सुनाने के लिए बुलाते हैं तो बच्चे बरगद के पेड़ की कहानी सुनने के लिए तैयार नहीं होते। दादाजी कहते हैं कि बरगद की कहानी ही एक कुटुंब का, एक समाज का, एक राष्ट्र का निर्माण करती है। इस तरह से यहाँ तक आपका पाठ हो गया था। अब तीसरा दृश्य इस प्रकार है। तीसरा दृश्य, बेला वहीं बरामदे में कुर्सी पर बैठी हुई है, अपने आप में कुछ बड़बड़ा रही है, पुस्तक लिए कुछ पढ़ी जा रही है, कुछ बड़बड़ा रही है और कह रही है कि ये कौन से लोगों में मैं आकर फंस गई, जो पल में माशा है तो पल में तोला है। जब वो क्रोधित हो जाते हैं आग के समान हो जाते हैं, जब वो नर्म हो जाते हैं मोम से भी कोमल हो जाते हैं। मैं कहाँ आकर फंस गई, किन लोगों में आकर फंस गई, इस तरह से अपने आप में बड़बड़ा रही है। तभी छोटी भाभी वहां पर आती है, यानी छोटी भाभी यहाँ पर बेला की सास है, आकर बताती है कि हाँ बेटा, ये तो जो फर्नीचर है वो रद्दी के बराबर ही है, तुम ठीक ही कहती थी। इसको क्या है, मैं रजवा से कहकर सुरेश के कमरे में भिजवा दूंगी। ये सुरेश इस, इसी फर्नीचर के लिए बहुत बार मुझसे रूठ चुका है। हाँ, मैं परेश से भी कह दूंगी कि तुम्हारी रुचि का जो फर्नीचर है वो ला दे, यानी तुम्हारे साथ जाकर तुम्हें जो पसंद है वो फर्नीचर क्या है परेश दिलवा दे, मैं उसे भी कह दूंगी। तब बेला अपनी सास को बैठने के लिए कहती है, माँ जी आइए बैठिए। लेकिन क्या है, छोटी भाभी बहुत ही ज़्यादा क्या है कामों में व्यस्त थी। वो कहती है कि रसोई में बहुत सारा काम पड़ा है, मिर्ची को कूटना है और क्या है, फिर वो बताती है कि बहुत दिनों का जो मक्खन है इकट्ठा हो गया है, उसका घी बनाना है और अनाज को साफ करवाना है, बहुत सारे काम हैं, इसीलिए वो बैठने के लिए तैयार नहीं होती। खड़े खड़े ही बेला से कहती है, बेला बार बार उनसे आग्रह करती है कि माँ जी बैठ जाइए, लेकिन वो तैयार नहीं होती। वो कहती है कि बेटी मैं तुम्हारे समय का नष्ट नहीं करूँगी। फिर वो कहती है कि आप पढ़ो बेटी। फिर बताती है कि उस दिन मैंने रजवा की बात से तुम्हें डांट दिया था, विश्वसनीय क्या है नौकरानी है, इसकी सास भी यहाँ पर काम करती थी, ये भी यहाँ पर काम करती है और इसकी बहू भी यहाँ पर काम करती है।
दादाजी पुराने नौकरों के हक में है, तुम्हारा काम रजवा से नहीं हो सके तो कोई चिंता की बात नहीं, कोई और इंतज़ाम हो जाएगा। लेकिन बेला इसे कहें अपनी सास को बैठने के लिए कहती है, लेकिन वो क्या है छोटी बहू इतना कहकर वहाँ से चली जाती है। तो बेला अपने आप में फिर से कहती है कि मैं माँ जी को समझ नहीं पा रही हूँ, परसों ही रजवा के लिए मुझे डांट रही थी, आज इस तरह से कह रही है। तभी वहाँ पर मंझली भाभी, बड़ी भाभी वहाँ पर आती है। दोनों क्या है वहाँ पर आकर बेला को देखते हैं तो बताते हैं कि क्यों बेटी रजवा तुम्हारा काम सीख गई, बुढ़िया है तो सयानी, बहुत होशियार है। बेला अगर वो काम तुम्हारा ठीक नहीं कर सकती तो मैं कोई पढ़ी लिखी और जो अमीरों के घर में काम कर चुकी हूँ ऐसी एक नौकरानी को हम इंतज़ाम कर देंगे, वो तुम्हारा काम कर दिया करेगी। या तो रजवा की बहू भी यहाँ पर काम करती है, वो भी क्या है कम उम्र है, जल्दी से तुम्हारा काम सीख जाएगी, उसी को रख लो। लेकिन बेला उन दोनों को बैठने के लिए कहती है, दोनों बैठती नहीं है। दोनों कहती है कि नहीं बेटा, वो खड़े खड़े ही वो बात करती है उस बेला से, बेला नौकरानी की कोई आवश्यकता नहीं, रजवा ही सारा काम सीख जाएगी। तब बड़ी बहू कहती है कि नहीं, हम तो ना वर्ग में तुम्हारे बराबर के हैं ना ही बुद्धि में। इस बात को सुनकर बेला की आंखों में आंसू आ जाते हैं और उसका गला रुझ जाता है। वो कहती है कि क्यों भाभी हमें कांटों में घसीट रहे हो। और बेला कहती है कि परायों जैसा व्यवहार कर रहे हैं। इतना कहते हुए बेला रोते हुए वहां पर जाने के लिए खड़ी हो जाती है। मंझली भाभी अपने आप में यानी क्यों परायों जैसा व्यवहार इसको कहती है और दोनों वहां पर खड़े हैं। तभी क्या है पारो, मंझली बहू और इंदु प्रवेश करते हैं द्वार से। पारो के गले से यानी झूलते हुए इंदु आ रही है। तभी द्वार से मंझली बहू और इंदु पारो आ रहे हैं। पारो के गले से इंदु झूलते हुए आ रही है। तीनों हंसी जा रही है, हंसते हुए अंदर आती है और कहती है कि मैंने क्या, मैं क्या झूठ कह रही हूँ, मैंने देखा कि मालवी ने सारी की सारी छत फावड़े से खोद डाली।
तब यहाँ पर बैठी हुई बड़ी बहू और क्या है मंजली भाभी पूछती है कि क्यों आप इस तरह से हंसे जा रहे हो, क्या बात है, कुछ तो बताओ। तो यहाँ पर वो बताती है कि क्या है कि अभी हम गांव की ओर गए थे, वहाँ पर देखा कि मालवी ने सारी की सारी, हमने देखा कि मालवी ने सारी की सारी छत फावड़े से खोद डाली। अभी राज मजदूर दो ही घंटे पहले सारी छत बनाए हुए थे और मालवी ने छत को तोड़ दिया। इस बात को कहते हुए हंसती है और वो बताती है कि पूरी बात बताओ, आखिर बात क्या है, क्यों फोड़ी, किसकी छत है, कहाँ की छत। तो मंझली बहू कहती है कि जो आ, क्या है बंसीलाल की रसोई की छत थी, जो क्या है बंसीलाल ने दो घंटे पहले ही बनवाई थी और क्या है नौकरों से निपटता हुआ वो दुकान गया था। तभी यहाँ पर मालवी फावड़ा लेकर आई और सारी की सारी छत उसने फोड़ डाला, एक ईंट भी नहीं बची थी। तब बंसीलाल वहाँ पर आए और क्या है वो देखते रह गए। तो यहाँ पर मंझली भाभी कहती है कि उसका लड़का, तो वो कहते हैं कि वह हवा में क्या है धमकियां दे रहा है कि सारा मकान खंडेर बना दूंगा। इसे कहते हुए सब लोग हंसी जा रही है चारपाई पर बैठकर। तभी बेला वहां पर आती है। इसको देखकर इंदु बेला को देखकर अपने मुंह पर उंगली रखकर क्या है उसकी आवाज़ करती है, यानी सभी को चुप कराती है। सभी हंसना जो जोरों से हंसे जा रहे थे सभी हंसना बंद कर देते हैं। बेला इन लोगों को देखकर, नहीं आप हंसिए, जो भी बात कर रहे हैं आप कीजिए, इस तरह से कहती है, मैं तो यहाँ से जा रही हूँ, आप आराम से हंसिए। फिर बेला वहाँ से चली जाती है। इसके बाद वहाँ पर जो सब लोग बैठे हुए थे वे दादाजी की बात को याद कर लेते हैं कि बेला का समय नष्ट ना हो, उसे पढ़ाई का अवसर दे, यानी पढ़ाई का मौका दे, पढ़ाई और उसका हिस्से का भी काम करे, उसे खुश रखे। इंदु बताती है कि दादाजी ने मंझली बहू और मुझसे दोनों से बेला भाभी का ख्याल रखने के लिए कहा था। आज हम क्या है, अगर हम यहाँ पर बैठकर इस तरह से हंसेंगे तो उनको पढ़ाई का अवसर नहीं मिलेगा। इस तरह से वो क्या करते हैं, अपने अपने कामों में चले जाते हैं। मंझली बहू बड़ी भाभी से कहती कि मेरे कमरे में जाकर बात करेंगे, लेकिन वो रसोई के काम में वो दोनों चले जाते हैं। यहाँ पर मंझली बहू जो है वो वहाँ पर ही खड़ी रहती है और तभी द्वार से बड़ी भाभी आती है। तो मंझली बहू उससे कहती है कि मालवी ने सारी की सारी छत खोद डाली।
इस बात को पूरा सुनने के लिए वे दोनों कमरे में चले जाते हैं। फिर इंदु गुसलखाने में कपड़े धोने के लिए चली जाती है। द्वार से परेश और बेला का प्रवेश होता है। मैं अपने मैके में यानी अपनी माँ के घर जाना चाहती हूँ। इस बात को सुनकर परेश पूछते हैं कि क्या बात है, क्यों? तो वो बताती है कि अभी सब लोग बैठकर यहाँ पर हंस रहे थे, फिर जोरों से हंस रहे थे। जब मैं उनके पास आ गई तो वो क्या है, खामोश हो गए, चुपचाप होकर यहाँ से यानी चुप हो गए। जब मैं कोई काम करने के लिए जाऊं, कोई मुझे काम करने नहीं देता। फिर परेश कहते हैं कि तुम्हें क्या समस्या है ये मैं नहीं जानता। सब लोग तुम्हारा आदर नहीं करते थे तब तुम्हें शिकायत थी, सब लोग तुमसे दबते नहीं थे तब तुम्हें शिकायत थी, अब जब सब दब रहे हैं तो भी शिकायत है। जब परिवार के सदस्य तुमसे कुछ कह रहे थे तब तुम्हें दिक्कत थी, जब अब आदर दे रहे हैं तब भी तुम्हें शिकायत है। मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि ये क्या है। आदर, सत्कार, सम्मान ये सब तुम्हें मिल रहा है तब भी तुम्हें शिकायत है। इस तरह से कहते हुए परेश क्या है, जल्दी से सीढ़ियां चढ़ते हुए ऊपर चले जाते हैं और बेला नीचे कुर्सी पर बैठ जाती है और सिसकने लगती है, रोने लगती है। फिर मैं क्या चाहती हूँ मुझे खुद पता नहीं, इस तरह से बड़बड़ाती है और रोने लगती है। वहीं पर जो इंदु स्नान गृह में कपड़े धो रही थी वो सिसकने की आवाज से वहां पर आती है और आकर भाभी, भाभी जी क्या बात है, इस तरह से बेला से पूछती है। तो इंदु को वो कुछ जवाब नहीं देती और भी वो रोने लगती है। तो फिर से भाभी जी, भाभी जी आपको क्या दिक्कत है, क्यों रो रो रही हो, इस तरह से इंदु पूछती है। तो बेला कहती है कि पहले तो जी जी कहना बंद कर दो, मुझे सिर्फ भाभी कहकर बुलाओ। और इंदु उनके यानी बेला के दोनों कंधों पर हाथ रखकर इसकी वजह पूछती है। तो यहाँ पर वो बताती है कि मुझे जी जी नहीं बल्कि भाभी कहो। इंदु कहती है कि दादाजी ने तो कहा था कि आपको आदर दे, सम्मान दे और हो सके तो आपके हिस्से का काम भी हम कर लें और आपको पढ़ने का ज़्यादा समय दे। तो यहाँ पर बेला इस बात को सुनकर आश्चर्यचकित हो जाती है, दादाजी ने कहा था। हाँ, तब इंदु बोलती है कि हाँ दादाजी ने कहा था। बेला कहती है कि मुझे तो इसी घर का एक सदस्य बनकर रहना है, ना कि मुझे ये आदर सत्कार सम्मान चाहिए, और मैं इसी घर में एक सदस्य बनकर काम करना चाहती हूँ। तो इंदु को बताती है कि मुझे सिर्फ भाभी कहकर बुलाना। फिर दोनों आलिंगन करते हैं।
फिर इंदु बोलती है कि भाभी अगर आपके भी धोने के मैले कपड़े हो तो दे दो, मैं अभी दादाजी के कपड़े धो रही हूँ तो इसको भी धो लाऊंगी। तो बेला कहती है कि नहीं, मैं भी तुम्हारे साथ आऊँगी, मैं भी तुम्हारे साथ काम करूँगी, यानी कपड़े धोने के लिए मैं भी तुम्हारे साथ आऊँगी। दोनों गुस्ल खाने के लिए चले जाते हैं, यानी कपड़े लेकर गुस्ल खाने में जाते हैं और कपड़े धोते रहते हैं। तभी दादाजी का प्रवेश होता है। वो दादाजी बच्चों के साथ आते हैं और बच्चों को कह रहे हैं कि अब क्या है, मैं मेला ले जाऊंगा और जो तुम्हें खिलौना पसंद है वही खरीद कर दूंगा। स्नान गृह में दोनों को देखते हैं तो दादाजी थोड़े से नाराजगी से इंदु से बात करते हैं कि बेला भाभी को कह पढ़ने का अवसर नहीं दे रही हो, उनसे काम करवा रही हो। तो इंदु क्या है, सहमी सी वो बताती है कि भाभी ही क्या है यहाँ पर काम करने के लिए आई है। तो इस अनादार के बाद यानी वो भाभी जी नहीं कह रही थी बल्कि भाभी कह रही थी। इस बात से दादाजी क्या है फिर से इंदु की ओर देखते हैं और बेला कहती है कि भावेश के कारण उसका गला रुझ जाता है और बेला कहती है कि आप पेड़ से किसी डाली को टूट कर अलग होना पसंद नहीं करते हैं, पर वही डाली पेड़ से लगी लगी सूखना पसंद करेंगे। यानी यहाँ पर दादाजी से वो माफ़ी मांग लेती है और परिवार का सदस्य बनकर रहने के लिए कहती है, यानी वो परिवार का सदस्य बनकर रहना चाहती है। तो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, ये जो कहानी है, जैसे कि दादा जो परिवार के सदस्य थे, बड़े सदस्य थे, दादाजी ने परिवार में जो समस्या आ गई थी, दरार आ गई थी और कह कुटुंब अलग होने वाले थे, परिवार के सदस्य अलग होने वाले थे, उस वक्त दादाजी ने अपनी बुद्धि से, अपनी चतुराई से और क्या है संयम से ही काम लेकर परिवार के सदस्यों में जो भी हीन भावना थी दूर करने का प्रयास करते हैं, इसमें सफल भी होते हैं। दादा रूपी एक वट वृक्ष जो है सदियों से खड़े हुए थे, वो परिवार में जो भी समस्या आए उसका क्या है खड़े होकर सामना करते हुए अपने परिवार को इकट्ठा जोड़कर रखते हैं। यही दादाजी क्या है, दादाजी किस प्रकार अपने परिवार को इकट्ठा फिर से कर देते हैं, इसी पर निर्धारित ये कहानी है। SOOKHI DAALI ये क्या है, ये एक संयुक्त परिवार की कहानी है। इससे ये पता चलता है कि जो भी व्यक्ति अपने संयम से जो भी बड़ी से बड़ी समस्या है उसे हल कर सकता है और प्रेम से ही इसका हल हो सकता है। यानी घृणा से घृणा को दूर नहीं किया जा सकता, घृणा को प्रेम से ही दूर किया जा सकता है। यही, यही इतनी ही आपकी SOOKHI DAALI एकांकी थी।
अगले सेशन में हम व्याकरण पर चर्चा करेंगे। धन्यवाद।